गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स वेलकम इन आवर ओनलाइन क्लासेज इट्स यूर मैथ क्लास स्टुडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है कंपैरिजन ओफ नंबर्स क्या है कंपैरिजन ओफ नंबर्स हमें नंबर्स का कंपैरिजन करना है comparison करना है कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है greater क्या क्या मीनिंग होता है बड़ा यह जो sign है यह sign किसका sign होता है greater का okay friends smaller smaller क्या sign हो smaller क्या क्या मीनिंग होता है छोटा और यह जो sign दिया गया है यह sign क्या होता है smaller का sign होता है smaller का sign होता है जैसे देखो बेटा यह हमारे पास एक example दी गई है यह example है हमारे पास यह कितने apples हैं हमारे पास two apples हैं और यहां पे जो यह apples दिए गई है यह apples हमारे पास कितने apples है one हमें इनका क्या करना है comparison करना है कि इन में से कौन बड़ा है okay students तो जैसे यह हमारे पास two apples हैं यहां पर हमारे पास one apples है okay students तो इन में से greater कौन है यह वाला two two और one में से कौन greater है two तो हम यहां पर greater का sign लगाएंगे okay students जो भी बड़ा होता है okay students उसकी तरफ हम इसका क्या करते है मूँ जो होता है वो खोल देते है okay students जो भी desert बड़ा होता है हम उसकी तरफ क्या करते है इसका मूँ खोल देते है okay students तो next हमारा topic है equals to क्या topic है equals to यह हमारा equals to का sign होता है okay students figures are equal on the both sides of sign equals to equals to का sign हम लगाते हैं जहां पर both sides जो figures दी गई है वो same होती है वो equal होती है जैसे यह हमारे पास bells दी गई है हमारे पस यहां पर कितनी bells है three bells है और यहां पर हमारे पास कितनी bells है three bells है तो three is equals to three अगर दोनों side से same digit है तो हम कौन सा sign लगाते हैं equals to का okay students so students next हम हमारे book का page number 28 write करेंगे count the pictures and put the correct sign greater smallest और equals to हमें जो pictures दी गई है हमें उन्हें क्या करना है count करना है and put the correct sign greater smallest और equals to और हमें उनमें sign correct sign put करना है कि कौन सा sign आएगा उनमें first हमारे पास amaryalas है one two कितनी amaryalas है हमारे पास two amaryalas और right side हमारे पास कितनी amaryalas है one amaryalas यहां पे हमारे पास two amaryalas है यहां पे हमारे पास one amaryalas है two और one में से कौन बड़ा होता है two कौन बड़ा होता है two तो हमने पीछे अभी किया है कि जो भी हमारे पास बड़ा होता है उसकी तरफ हमें क्या करना होता है इसका मुँ खोलना होता है उक्स्टूडेंट्स, तो हमारे पस क्या साइन आएगा, ग्रेटर का साइन जो भी इन में बड़ा होगा हम उसकी तरफ इसका क्या करेंगे मुँ खोल देंगे, उक्स्टूडेंट्स क्लियर नेक्स्ट, हमारे पस यहां पर caps दी गई हैं हमारे पास यहां पर कितनी caps है one two three four कितनी caps है हमारे पास यहां पर four caps है okay students तो right side हमारे पास कितनी caps है one two three four five six कितनी caps है six caps है okay students left hand side हमारे पास four caps है और right hand साइड हमारे पास कितनी कैप्स हैं six कैप्स हैं और six और four में से कौन बड़ा होता है six कौन बड़ा होता है six तो जो बड़ा होगा हम उसकी तरफ जो हमारा sign होता है उसका हम क्या करेंगे मूँ खोल देंगे जो भी डिजर्ट इन में से बड़ा होगा हम उसकी तरफ क्या करेंगे इस साइन का मुँख खोल देंगे तो बाकी के जो two sums हैं वो आपने अपनी बुक पर खुद करने हैं तैंक यू स्टूडेंट्स स्टे होम, स्टे सेफ